जीवन में है पैसों का संकट तो अपनाएं वास्तुशास्त्र में बताया गया ये खास उपाय, जल्द ही मिलेगा लाभ। नंबर वन, वास्तु नियम के अनुसार यदि आप naukari या व्यापार में आर्थिक उन्नति चाहते हैं तो अपने घर में उत्तर पूर्व यानी ईशान कोण को साफ रखना चाहिए। नंबर टू, वास्तुशास्त्र के अनुसार नल और टंकियों से अनावश्यक बहता पानी अशुभ माना जाता है। जिन घरों में व्यर्थ पानी बहता है वहां बरकत नहीं होती है। इसके अलावा बेवजह धन खर्च होता है। ध्यान रखने की व्यर्थ में पानी की बर्बादी ना हो। नंबर थ्री, घर में पूजा स्थान का बहुत ध्यान रखना चाहिए। यदि आपके घर में दक्षिण दीवार पर मंदिर बना हुआ है तो ऐसे में आपको धन से संबंधित भयंकर परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। घर में पूजा स्थान हमेशा ईशान कोण यानी उत्तर पूर्व में ही बनाएं। नंबर फोर, वास्तुशास्त्र के अनुसार घर की पूर्व या उत्तर दिशा में तुलसी का पौधा अवश्य लगाना चाहिए। यह वास्तु दोष को दूर करने के साथ ही धन संबंधित रुकावट को दूर करती है। नंबर फाइव, अपने घर के दरवाजे पर खिड़कियों को हमेशा साफ रखें क्योंकि घर में आने वाला धन का सीधा संबंध होता है। नंबर सिक्स, घर की उत्तर दिशा को कुबेर की दिशा माना जाता है। वास्तु के अनुसार घर की अलमारी को दक्षिण की दीवार से सटाकर ऐसा रखें जिससे उसका द्वार उत्तर की ओर खुले। इससे घर में कुबेर देव के साथ माता लक्ष्मी का भी आगमन होता है। नंबर सेवन, पर्स में इक्कीस अखंडित चावल के दाने को बांध कर रखें। पर्स को हमेशा बाईं जेब में रखना चाहिए, इससे धन लाभ के योग मिलते हैं। पर्स में तांबे और चांदी की चीज़ें रखने से लाभ मिलता है। अपने पर्स में एक चांदी का सिक्का ज़रूर रखें जिसमें माता लक्ष्मी की आकृति बनी हो। नंबर एट, एक अखंडित भोजपत्र पर लाल चंदन को पानी में घोल लें और उसको इंक जैसा इस्तेमाल करते हुए मोर पंख से श्री लिखें। अब इस भोजपत्र को तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से कुछ ही दिनों में फ़ायदा मिलना शुरू हो जाता है और घर में धन बढ़ने लगता है। नंबर नाइन, घर के दरवाजे पर लाल रिबन से बंधे सिक्के लटका दें, इससे घर में धन और समृद्धि आती है। नंबर टेन, यदि घर के वास्तु दोष दूर करना चाहते हैं तो घर के एक कोने में भीगा कपूर जलाकर रखें। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और धन भी स्थिर होता है, मतलब कि धन रुकता है। नंबर इलेवन, वास्तु दोष को ख़त्म करने के लिए और नकारात्मक ऊर्जाओं को घर से हटाने के लिए मुख्य द्वार पर दिया ज़रूर जलाएं, इससे भी वास्तु दोष दूर होता है, माँ लक्ष्मी का वास होता है। अगर ये नुस्खे आपको पसंद आए हों तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। साथ में और वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।